तो आप देख सकते हो यह है मन्थ 14 का रॉयल पास और जब हम अपग्रेड के बटन के पर क्लिक करते हैं यह तो देखो यह अपग्रेड का ऑप्शन आ गया है हेलो दोस्तो के सो आप में आगे हूँ और एक नए वीडियो के साथ तो दोस्ते एक बहुती बड़ी प्राब्लम हो गई है बिजयमाई के अंदर जब हम रॉयल पास के उपर क्लिक करते हैं तो फिर हमें वो ट्रेलर तो दिखाई नहीं देता जो की है मन्थ 14 रॉयल पास का औ और यह रॉयल पास के अंदर आप देख सकते हैं यह डिजाइन भी दिखाई नहीं दे रहें मतलब यह ग्राफिक्स भी गायब हो गए है और आप देख सकते हैं नाइट ओफ दी फेबल्स तो जब हम इसके पर क्लिक करते हैं तो यह ट्रेलर दिखाई नहीं देता सिर्फ आ कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो आप बस इस वीडियो को पुरा अंतक देखते रहें कुछ भी स्कीप मत करें उससे पहले दोस्तो अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आये हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह आर आप ज दोस्तों आपको मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि रॉयल पास जब हम बाई करने जाते है अपग्रेड के उपर तो यह बाई नहीं हो पारा मतलब बटन ही वर्क नहीं कर रहा और बाकी यह ग्राफिक्स भी दिखाई नहीं दे रहे और हम देखते है कि क्या हम EZ Mission License को ख EZ Mission License के यहां से क्लिक करके हम रॉयल पास के पर्चेस के पेज के उपर जा सकते है नहीं तो यह भी नहीं कर सकते है आपको फिर से दिखा देता है यह फ्री के उपर ओके उपर क्लिक क्या और यह देखो आ गये है तो दोस्तों यह क्या प्रॉबलम है तो मैं आपको बता द क्योंकि मैं आपको थोड़ा सा प्रूफ भी दिखा देता हूँ, अगर आप गेम लॉग इन करते हो तो आपको एक नोटीस भी दिखाई देगी, जो फिलाल मैं भी दिखाई नहीं, दिरी मैं आपको दिखा देता हूँ, एक नोटीस भी कुछ तो आ रही है, मतलब वो कुछ कुछ बताना चाहते हैं कि आप रॉयल पास नहीं कर सकते हैं फिर गेम के बार में भी हो सकता है गेम बैन है या नहीं तो आपको मैं बता दू कि ये शायद उनके तरब से ही उन्होंने बंद किया है और अगर ये ग्लीच है तो वो फिक्स करेंगे या नहीं इसका भी कोई ऐखाएगा और जो मैं आपको प्रूफ की बात कर रहा था कि या या यह रहặt बाक्व को अन्दर चाह्टे होँ में आपको दिखा दा हूँ- हम जाते हैं प्जिश मॉबाइल के अंदर तो अब आप देखो d PUBG Mobile के अंदर अगर हम Royal Pass पर क्लिक करते हैं तो यह देखो Royal Pass ठीक से दिखाई देता है यहाँ लेफ में देखो यह ग्राफिक्स भी दिखाई देते हैं और यह Night of the Fables के उपर जब हम क्लिक करते हैं तो आप देखो तो ट्रेलर भी दिखाई देता है मतलब यह PUBG Mobile के अंदर प्रॉबलम नहीं है मतलब यह Royal Pass के अंदर प्रॉबलम नहीं है उनों ने Crafton ने शायद वो कुछ तो बंद किया है उसी वह इसे नहीं हो रहा आप देख सकतो यहाँ हम upgrade प्रास के उपर क्लिक करते हैं तो यह देखो purchase को option आ रहा है और बाकी सब कुछ यहाँ चल रहा है देखो यह भी ठीक से दिखाई दे रहा है mission is a license के उपर क्लिक करके यह देखो यहाँ क्लिक करेंगे तो यह बाई हो जाएगा तो यह सब कुछ चल रहा है तो आपने देखाई होगा कि PUBG Mobile के अंदर ठीक चल रहा है पर BGM के अंदर नही दोनों सेम था कोई अपडेट ने आया है दोनों में तो ऐसा क्यू हुआ है तो इसे यह कुछ थोड़ा फिशी लग रहा है मुझे तो शायद यह क्राफटन नहीं किया है तो हम वेट करेंगे गाईस देखते हैं कोई अपडेट या फिर वो नोटीस फिर से आ जाए और ठी से दिखाए दे कि वो क्या कहना चाहते तो यार हमें पता चल जाएगा तब तक गाईस आप वेट करो और आप रॉयल पास के मिशन कंप्लीट करते रहो तो मैं नेक्स्ट वडियो में आपको वीक वन के सारी मिशन डीटेल में एक्स्प्रेन करूंगा तो आप चैनल को सब् सब्सक्राइब करके रखे और ब्रेंट से भी आल पर सेट कर दें तो दोस्तों मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वे में तिल देन से भी बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग